हाय एवरीवन, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। हम रोजाना की तरह आज फिर इंग्लिश Reading practice की सीरीज़ में एक नई स्टोरी लाए हैं जिसका टाइटल है द सेल्फिश क्रो। सेल्फिश होता है हमारा स्वार्थी और क्रोज होता है हमारा कौए। तो ये कौओं की और एक मैना की कहानी है, काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और मैं इस स्टोरी में आपको हर एक वर्ड का इंग्लिश से हिंदी में translation करके बताऊंगा और हर एक वर्ड का क्या हिंदी मीनिंग होता है, किस तरह से उसका अर्थ निकाला जाता है, सारा मैं आपको बताने वाला हूं। और मैं इसी तरह की वीडियो इंग्लिश से रिलेटेड और ग्रामर से रिलेटेड लाता रहता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरू करते हैं आज की स्टोरी द सेल्फिश क्रो यानी स्वार्थी कौए। वन डार्क इवनिंग, एक अंधेरी शाम। ब्लैक डार्क हो गया अंधेरी, इवनिंग शाम, वन एक, वन डार्क इवनिंग एक अंधेरी शाम। Black clouds gathered in the sky, एक अंधेरी शाम जो काले बादल थे, क्लाउड्स बादल थे, गैदर्ड इन द स्काई आकाश में एकत्रित हुए या जमा हुए, स्काई होता है आकाश। ए मैना, M Y N A H, ये होता है मैना, जो हम हिंदी में सुनते हैं उसी का ये वर्ड है मैना। Myna wanted to fly to her nest as soon as possible. एक छोटा सा पंछी था, मैं आपको दिखा देता हूँ वो क्या था। ये जो है, ये जो बैठी है, ये मैना बैठी है और ये कौए बैठे हैं। तो जब काले बादल वहाँ एकत्रित हुए तो a myna wanted to fly to her nest, एक जो मैना थी वो अपने जो नेस्ट था उसका घोंसला था उस तक उड़कर जाना चाहती थी। एज सुन एज पॉसिबल मतलब जितना जल्दी हो जाए उतनी जल्दी वो अपने घर जाना चाहती थी। इट वाज गेटिंग डार्क, अंधेरा हो रहा था। इट वाज गेटिंग डार्क, कार्य क्या है, कंटिन्यूस दिखाया जा रहा, इट वाज है ना, और गेटिंग डार्क, गेटिंग मतलब आईएनजी लगी हुई तो वो कंटिन्यू है। इट वाज गेटिंग डार्क, अंधेरा होता जा रहा था। Her nest was far away, उसका जो घर था काफ़ी दूर था, फार अवे दूर। She stopped over on a neem tree on her way back, जब वो वापस आ रही थी तो उसने क्या किया, जब काले बादल थे, शी स्टॉप्ड वह रुक गई, over on a neem tree, वह एक नीम के पेड़ पर रुक गई। ऑन हर वे बैक, जब वह वापस आ रही थी, वापस के रास्ते में क्या हुआ, वो नीम के पेड़ पर रुक गई। Many crows were already perching on it, many काफ़ी सारे क्रोज कौए, ऑलरेडी पहले से ही, many crows were already perching on it, काफ़ी सारे कौए उसके ऊपर पहले से ही बसेरा डाले हुए थे या बसेरा बनाए हुए थे। When they saw the myna, जब उन्होंने मैना को देखा, many of them swooped over her crowing harshly, उनमें से अधिकांश जोर से चिल्लाते हुए उस पर एकाएक झपट पड़े। स्वोप्ड ओवर होता है झपट पड़ना और क्राउइंग हार्शली जोर से चिल्लाना, मतलब जो वहाँ कौवे बैठे थे, वो क्या हुए, many of them swooped over, अधिकांश उसमें से झपट पड़े, हर उस पर, क्राउइंग हार्सली, जोर से चिल्लाते हुए उस मैना के ऊपर झपट पड़े। गेट ऑफ our tree, हमारे पेड़ से उतरो या हमारे पेड़ से जाओ, इस तरह से वो कहते हुए वो झपट पड़े उस मैना के ऊपर। गेट ऑफ our tree, हमारे पेड़ से उतरो या हमारे पेड़ से जाओ। द स्केयर्ड मैना प्लीडेड, जो डरी हुई, स्केयर्ड होता है डरी हुई मैना, मैना। द स्केयर्ड मैना प्लीडेड, जो वो डरी हुई मैना थी उसने दलील दी या कहा, ब्रदर भाई, the tree belongs to all, जो पेड़ है वो सभी का होता है। द वेदर इज़ बैड, और मौसम ख़राब है। इट माइट रेन हैवीली, और संभावना है कि आज बारिश बहुत तेज़ पड़ेगी, बहुत ज़्यादा पड़ेगी। तो पिटी, दया दिखाओ, and let me stay for a while, उस और मैना ने क्या कहा, सो पिटी दया दिखाओ, and let me stay for a while, और मुझे कुछ देर के लिए यहाँ रुकने दो। फॉर ए वाइल होता है कुछ देर के लिए। Let the crows wouldn't listen, लेकिन कौवों ने उसकी बात नहीं सुनी। एट लास्ट अंत में, the myna flew to a nearby tree where she found a nice hollow under a broken branch. At last अंत में, जब उन कौवों ने उसकी बात नहीं मानी, एट लास्ट अंत में, the myna flew to a nearby tree, जो मैना थी वो एक पास के पेड़ पर उड़कर चली गई। Where she found a nice hollow, जहाँ उसे क्या मिला, होलो होता है खोखली जगह, जैसे होलो टीथ हो जाते हैं जब कीड़ा लग जाता है दांत को तो होलो टीथ, कोई भी खोखली जगह रहती है उसे होलो बोलते हैं, H O double L O W. Where she found a nice hollow, जहाँ उसे एक खाली जगह मिली, अंडर ए ब्रोकन ब्रांच, एक टूटी हुई शाखा के नीचे। The myna sit in the hollow comfortably, जो मैना थी वो उस होलो जो खाली जगह थी उसके अंदर बहुत आराम से बैठ गई। ए लिटिल वाइल लेटर, कुछ देर बाद, इट स्टार्टेड रेनिंग हैवीली, कुछ देर बाद बहुत तेज़ बारिश पड़ने लगी। And hail stones started falling, और ओले जो होते हैं हेल स्टोन वो भी गिरने लगे। The myna was safe inside the hollow, जो मैना थी जिन्हें उन्होंने शरण नहीं दी थी वो क्या था, वो सुरक्षित थी एक होलो में, खाली जगह में। बट लेकिन द क्रोज सफर्ड, लेकिन कौओं को भुगतना पड़ा। The hail stones came down like small rocks, जो ओले नीचे पड़े थे वो किस तरह से थे, वो छोटे-छोटे पत्थरों की तरह थे। The hail stone came down, नीचे गिरे, लाइक स्मॉल रॉक्स। लाइक का जो यूज होता है जैसे के अर्थ में, जैसे छोटे-छोटे पत्थर हों, चट्टान हो, इस तरह से ओले गिरे। मैनी क्रोज गोट हर्ट, बहुत से जो कौए थे उन्हें चोट पहुँची। एंड सम इवन डाइड, और कुछ मर भी गए। जब वो ओले पड़े तो कुछ को चोट लगी और यहाँ तक कि कुछ मर भी गए।
When the weather cleared, जब मौसम साफ हुआ, वेदर होता है हमारा मौसम, व्हेन द वेदर क्लियर्ड, जब मौसम साफ हुआ, the myna came out of the hollow, जो मैना थी वो उससे बाहर आई, एंड फ्लू होम वार्ड्स, जैसे टू वार्ड्स हो, होता है उसी की तरह होम वार्ड्स, जिस चीज़ के पीछे हमने वार्ड्स लगा दिया तो उसकी तरफ, और वो उड़ी, फ्लू उड़ी होम वार्ड्स अपने घर की ओर। सी सा दैट, उसने देखा कि most of the crows were laying under the tree, अधिकांश जो कौए थे वो पेड़ के नीचे पड़े थे, ग्राउनिंग कराह रहे थे, एंड फ्लोपिंग अराउंड कराह रहे थे, ग्राउनिंग होता है कराहना, एंड फ्लोपिंग फड़फड़ा रहे थे, अराउंड आसपास। One of the crows said to the myna, एक कौए ने जो मैना थी उससे कहा, how have you escaped unhurt, तुम कैसे बाल बाल बच गई, मतलब किस तरह से तुम बच गई। जब किसी विपत्ति से बचने का समय आता है तो हम वहाँ बचने के अर्थ में लगाते हैं escaped. How have you escaped unhurt, तुम कैसे बच गई। तो जो मैना थी उसने रिप्लाई दिया, गॉड हेल्प्ड, भगवान ने सहायता की या भगवान ने मदद की। ही हेल्प्स हम्बल क्रिएचर्स, और जो मैना थी उसने कहा ही हेल्प्स हम्बल क्रिएचर, वह विनम्र प्राणियों की मदद करते हैं। And let arrogant ones like you suffer, और तुम जैसे जो आप जैसे जिद्दी अहंकारी होते हैं उन्हें सफ़र करने देते हैं या उन्हें भुगतने देते हैं। The myna said flying off, और जो मैना थी उसने सैड कहा, फ्लाइंग ऑफ उड़ते हुए कहा, ये शब्द उसने उड़ते हुए कहे और वो अपने उड़ के चली गई। ये थी हमारी आज की स्टोरी। आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो या कोई आपका दोस्त इंग्लिश सीखना चाहता हो तो उन्हें आप शेयर ज़रूर करना। इसी तरह की हम स्टोरी लाते रहते हैं। इस स्टोरी का अब हम जेस्ट और देख लेते हैं, सार। सार क्या है, लाइक ज़रूर कीजिए। Needy creature deserves help and sympathy of others. A needy creature, एक ज़रूरतमंद प्राणी, deserves help and sympathy of others, एक ज़रूरतमंद प्राणी दूसरों की सहायता, हेल्प एंड सहानुभूति, सिम्पैथी होता है सहानुभूति, ऑफ अदर्स, एक जो ज़रूरतमंद प्राणी होता है वो वह दूसरों की सहायता और सहानुभूति का पात्र होता है या डिजर्व करता है, पात्र होता है। The size and the status should not matter, जो आकार और स्थिति है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। जैसे कि वो मैना थी, छोटी सी थी, कौए बड़े बड़े थे, उन्होंने उसे डरा धमका कर भगा दिया। The size and the status should not matter, जो आकार होता है या स्थिति होती है कि वो किस स्थिति में है वो मैटर नहीं करनी चाहिए, उसका मतलब कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। The crows didn't let the myna take shelter in their trees, जो कौए थे didn't let the myna take shelter in their trees, उन कौओं ने उस मैना को अपने पेड़ पर शरण नहीं लेने दी। शेल्टर होता है शरण।
She flew to the other tree, वह दूसरे पेड़ पर उड़कर चली गई। But the selfish and arrogant crow suffered. अगर वो भी वहाँ बैठी रहती तो सीधी सी बात है वो भी मरती, भुगतना पड़ता है ना, अगर वो भी जिद्दी होती। बट लेकिन but the selfish and arrogant crow suffered, जो स्वार्थी और अहंकारी कौए थे उन्हें भुगतना पड़ा। सफर्ड होता है भुगतना, एरोगेंट होता है हमारा जिद्दी, और सेल्फिश, सेल्फिश होता है हमारा स्वार्थी। द मैना स्कीप्ड अनहर्ट, जो हमारी मैना थी वो बाल बाल बच गई। और इसमें सबसे बड़ी बात है nature always teaches great lessons. जो प्रकृति है, प्रकृति हमेशा, प्रकृति कहते हैं, कुदरत भी कहते हैं, प्रकृति हमेशा एक सबसे बड़ा लेसन सिखाती है। तो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि दूसरे को हानि पहुंचे। वो आई थी तो उन्हें शरण देना चाहिए था, नहीं दिया तो उसके लिए वो मरे और भुगतना पड़ा। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो और कोई अपने दोस्त, आपके दोस्त इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आप उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। काफ़ी अच्छी स्टोरी थी और मैंने इसके अंदर हर एक वर्ड का ट्रांसलेट करके बताया है आपको कि किस वर्ड का क्या मीनिंग होता है। और मैं इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। मिलते हैं कल एक इसी तरह की वीडियो में। और कमेंट ज़रूर करना अगर आप कुछ सुधार चाहते हैं या फिर किसी और टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a nice day. जय हिंद।